नमस्कार, आप देख रहे हैं darsh news और मैं हूं यति आपके साथ। बिहार के मुखिया nitish kumar एक बार फिर से ये बोल बैठे कि कुछ भी हो जाए मैं इधर से उधर नहीं जाऊंगा। मैंने दो बार गलती कर दी है पर इस बार गलती नहीं होगी, मैं एनडीए के साथ ही रहूंगा। अब nitish kumar ने ये बात कब बोली ये भी हम आपको याद दिला दें। cm nitish kumar उस कार्यक्रम में थे जहां पर जेपी नड्डा बिहार आए हुए थे। देखिए, बिहार आकर के जेपी नड्डा ने हेल्थ जो डिपार्टमेंट है उनके पास, जो स्वास्थ्य मंत्रालय है उनके पास, उसे लेकर कई सारे अस्पताल भी गए, निरीक्षण किया, कई कार्यक्रमों का और कई चीजों का जेपी नड्डा ने शिलान्यास किया। इस दौरान की हम आपको तस्वीरें पहले दिखा दें जब स्टेज पर जेपी नड्डा के साथ cm nitish kumar भी आपको नजर आएंगे और तमाम एनडीए घटक दल के नेता भी इस कार्यक्रम में मौजूद थे। इस दौरान जब cm nitish kumar स्टेज पर लोगों का अभिवादन कर रहे थे, अपनी बातें रख रहे थे, इस दौरान उन्होंने एक बार फिर से ये दोहरा दिया कि मैंने दो बार गलती कर दी है, इस बार मैं गलती नहीं करूंगा, अब मैं कहीं नहीं जाऊंगा, मैं एनडीए के साथ रहूंगा। जेपी नड्डा के सामने cm nitish kumar ने यह बात तो कह दी, अब इसके बाद से ही सियासत तेज हो गई है। वो इसलिए क्योंकि देखिए, जिस प्रकार से cm nitish kumar पहले महागठबंधन के साथ थे, इंडिया अलायंस का सूत्रधार थे cm nitish kumar, उन्होंने सारे विपक्ष के नेताओं को एक जगह लाकर एक मंच पर खड़ा किया। इसके बाद cm nitish kumar ने पाला बदल लिया और एनडीए में चले गए। प्रधानमंत्री मोदी के साथ की उनकी नजदीकियां लगातार देखी गई। अब cm nitish kumar एक बार फिर से ये बोल बैठे कि वो अब कहीं नहीं जाएंगे, दो बार गलती कर चुके हैं, इस बार वो इस गलती को नहीं करना चाहते। इस पर अब कांग्रेस की तरफ से और RJD की तरफ से भी प्रतिक्रियाएं आना शुरू हो गई है। देखिए, लगातार विपक्ष cm nitish kumar के इस बयान पर हमलावर है। कांग्रेस अध्यक्ष अखिलेश प्रसाद सिंह ने तो यहां तक कह दिया कि cm nitish kumar को भगवान सद्बुद्धि दे ताकि वो बिहार की जनता के लिए अच्छे से कामकाज करे। उधर शक्ति यादव का भी इसी प्रकार से बयान सामने आया। शक्ति यादव ने भी एक बयान जारी किया सोशल मीडिया के माध्यम से, जहां उन्होंने ये कह दिया कि cm nitish kumar जिनके साथ हैं उन्हीं के सामने ऐसी कौन सी मजबूरी आ गई है कि बार-बार ये बात दोहरा रहे हैं कि वो अब इधर से उधर नहीं जाएंगे। वहीं हम आपको ये भी बता दें कि अशोक चौधरी का एक बयान सामने आया था, जहां पर अशोक चौधरी ने ये कह दिया था कि RJD के कई नेता जो है वो संपर्क में है और बहुत जल्द RJD में टूट होने वाली है। इस पूरे बयान पर अखिलेश प्रसाद सिंह ने पत्रकारों से क्या कुछ कहा और शक्ति यादव का क्या कुछ बयान आया है, हम आपको उस पूरे वीडियो के साथ छोड़े जा रहे हैं।
संबोधन के दौरान कहा है कि दो बार हमसे गलती हो गई है, तीसरी बार गलती नहीं होगी, तेजस्वी यादव के साथ जाकर।
कांग्रेस और तेजस्वी के साथ नहीं जाएंगे।
ईश्वर उनको सद्बुद्धि दें, बिहार के लोगों का भला करें, बाकी तो सब बात बनाना है।
जिस तरीके से लगातार क्राइम बढ़ रहा है उसको
क्राइम बुलेटिन भी जारी कर रहे हैं।
अरे भाई, भगवान भरोसे चल रहा है बिहार। आपका किस्मत है कि आप सुरक्षित हैं।
मुख्यमंत्री ने भाषण के दौरान कहा है कि दो बार गलती हो गई हमसे, तीसरी बार गलती नहीं होगी।
अरे बिहार के लोगों का भला करें, यहाँ लॉ एंड ऑर्डर ठीक करें, यहाँ के लोगों को बेरोज बेरोजगारी यहाँ के लोगों का दूर करें, यहाँ के लोगों को का शिक्षा समाप्त करें, लोगों का बदहाली ख़त्म करें, आमदनी बढ़ाने का उपाय करें। ये काम इस पे बोलना चाहिए तो ये इधर नहीं जाएंगे उधर नहीं जाएंगे, यही बोल बोल के तो आते जाते रहते हैं।
अशोक चौधरी कह रहे हैं कि RJD के विधायक तोड़ लेंगे, कई विधायक हमारे संपर्क में हैं।
अशोक चौधरी इतना बड़ा है, अपना कोई ठिकाना नहीं है, किसको तोड़ लेंगे या जोड़ लेंगे, अप, अपना गद्दी बचाने के लिए बेचारे बोलते रहते हैं।
पर उनको लेकर भी चर्चा चल रही है कि कांग्रेस में शामिल हो जाएंगे, उनको लेकर भी चर्चा चल रही है कि कांग्रेस में जाएंगे।
नहीं, अभी तो एप्लीकेशन आया नहीं है।
आएगा तो विचार कीजिएगा।
मुख्यमंत्री नीतीश जी, बार बार आप क्यों गलती करते हैं? क्या आपको बार बार सफाई देना पड़ता है? कितना दबाव आप पर है भारतीय जनता पार्टी का कि हर एक व्यक्ति जो आपसे जूनियर है उसके सामने भी आपको सफाई देना पड़ता है, हाथ जोड़ना पड़ता है। कैसी मानसिक स्थिति बना लिया आपने? आपके शागिर्दों ने कहां लाके खड़ा कर दिया है? ये तो स्वभाव बिहार हित के लिए ठीक नहीं है ना। राजद में आते हैं तो कहते हैं कि मिट्टी में मिल जाएंगे और भाजपा में नहीं जाएंगे। ये बात आप लिख लीजिएगा, कबूल नहीं है भाजपा, आपने ही कहा। फिर चले गए थे, फिर छटपटाहट में फिर आ गए और आपने कहा कि हमारे चमचे बेलचे जो शागिर्द हैं यही लोग तो ले गए थे हमको, हम जाना कहां चाह रहे थे। फिर कुछ दिन के बाद फिर मन ना स्थिति को बिगाड़ दिया लोगों ने, फिर आपको लेकर के गए लोग, आप ही गए। अब इतना बार सफाई, अरे प्रधानमंत्री जी का पैर छुआ, बात समझ में आया, बिहार को कुछ मिले ना मिले, लेकिन पैर छुआ आपने। बताइए कितनी बार बिहारीपन का मजाक उड़ाइएगा? बिहार एक कस अपना एक अतीत है गौरवशाली, उस पर क्यों कालिख पोतना चाहते हैं? कौन बुला रहा है? अरे आप आइए या मत आइए, एक ये आपकी मर्जी है, कोई बुला रहा है क्या आपको? कहाँ जाइएगा कि नहीं जाइएगा? लेकिन बार बार सफाई, कभी सिंदूर की कसम, कभी किसी की कसम, कभी अदना आदमी किरानी क्लर्क रैंक का प्राइवेट कंपनी का इंजीनियर के सामने कभी हाथ जोड़ते हैं। ये क्या बना कर रखा है आपके मनस्थिति को लोगों ने? nitish kumar एक व्यक्ति थे, once upon a time there was nitish kumar। आज क्या हो गया भाई, क्या हो गया है कि बार बार हर भाजपाई के सामने आपको घुटना टेक करके माफी मांगना पड़ता है और सफाई देना पड़ता है? यही व्यक्तित्व रहा है क्या आपका? यही अतीत है क्या बिहार का? इन संघियों के सामने घुटना टेकते रहें, सफाई देते रहें। बिहार को लज्जित मत करिए।